तो हुआ है युजु व्रेंड्स आपका स्वागत है आज इस वीडियो में तो आज की सग्षिटिवर नमबर पॉइंट जपन नमबर 15 हमारा चल रहा है तो जड़ने में 55 नमबर पॉइंट आज हमकरेंगे था ज़िए और पिछली वीडियो में पूरा कम्प्लीट कर लिया हाल्व करके जब भी हमारी एल के साथ हमारी टी के साउंड आएगी लाइट साउंड आएगी तो उस कंडिशन में जो हमारा एल है अपवर्ड यूज होगा और हाल्व भी होगा और लाइट ही हमारा बनेगा तो पिछले वाले हमें जप्टर में बढ़ा था जब हमारी एल के स साथ हगार मेरे ڈ के साउंड होती है तो उस कंडिशन में जो एल है हमारा डाउनवर्ड बनता है और डार्क भी बनता है और हाल भी होता है तो यह रूल आप को समझ में आगया होगा जब रहमारे कसा टी के सांड ऑध होगी और light बनेगा और जब भी हमारी L के साथ D के sound यूजी होगी तो L हमारा downward बनेगा, halp भी होगा और dark भी बनेगा, thickened बनेगा, और next ऐसके अदर हमारी R के साथ जब भी हमारी T के sound add होगी तो R T हमारा जो है upward बनेगा और half भी होगा और light बनेगा तो rule आपको को समझ में आ गया होगा तो आप करते हम इंग्संपल की प्रैक्टिस यांद इसके इंदर बल्टी तो बैल्ट के साथ मारी ऐल के साथ इसके अंदर टी कि सांट एंडर रही है तो ल्टी हमारा हाल हुआ है और लाइट भी बना है नेक्स औजंपल है पिल्ट नैक्स तरह को वह फिर ल्टी फ्ल्ट नेक्स अब बिल्ड को अ है फो का वोबल एल्टी फोल्ट है नेक्स्ट इसम्पल है बोल्ट्स तो ऐसमर लास्ट मैं तो ऐसे कैसे जोंगा भी फिर एल फिर एस तो बोल्ट्स नेक्स्ट स्टार्ट स्टार्ट फ्लो के साथ वर्ड बनेगा नेक्स्ट सपोर्ट सपोर्ट आरटी नेक्स्ट स्मार्ट स्मार्ट के बाद है शोर्ट शोर्ट नेस्ट स्कूर्ट नेक्स्ट पार्ड पी एक वोबल आरटी पार्ड नेक्स्ट है पोर्ट्स पोर्ट्स दो को वोबलारि टीस पोर्ट्स नेक्सस पोर्ट्स में अने स्टक पोर्ट एक्सपॉर्ट नेस्ट है इम्पॉर्ट तो एं पी इंपोर्ट तो यह सब भी एक्जाम्पल्स है हमारे 65 नंबर पॉइंट के तो इन एक्जाम्पल्स के आपको बिल्गुल अच्छे से प्रैक्टिस करने है तब यह आपको समझ में आएगा एल टी और एल टी में फरक नेक्स्ट हैस के अंदर हमारा 66 नंबर पॉइंट है वेन वोवल कम्स बिट्विन एल एंडी और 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 डी दा फूल स्टोक बस्ट भी रिटन तो इसे कहने हैं मतलब यह है एल और डी के बीच में हमारा जो वोवल आ जाएगा तो इस कंडिशन में डी और जोंसेंट वॉवल डी तो इसलिए मरों भॉबस्क बनाएा चेश सद्व में जरी लेड तो एकार की लेड तर Εन्दै जिए साउन तो ली लेड ऐसन लेड तो महाल नहीं कर सकते हिए ऴसित से मारे पूर manifestly प्रस्टो बना है डिलेड नेस्ट है फ़ो लोड ओ कि फो लोड नाज्स है मेरीड कि मेरेड कि नैस्ट है वेल्लीव, कि वेल्लीव, ठीक है निस्ट है मारा बोड बोड ऑर के बाद ओक्योग कि साउंड आ गई है, इसलिए पूरा वर्ड बना है नेक्स्ट है वरीड है वरीड है ठीक है तो यह आपको रूल याद रखना है जब लोडी की बीच में वह लाएगा तो आपका पूरा कॉंस्टनेंट बनेगा तो इन्हीं सब इक्जाम्बल के आपको बिल्कुल अच्छे से प्रैक्टिस करने है 64 नंबर पॉइंट है 65 नंबर पॉइंट की नेक्स्ट हैसके अंदर हमा 67 नंबर पॉइंट तो 37 नंबर पॉइंट हमारा इसके अंदर important पॉइंट है डिस्जोइनिंग से है यह समझना आपके लिए बोजिजी जरूरी है जैसे इंडिकेटिड इन परगराफ 35 भी तो आमने इसके बेस पे मारा यह पॉइंट है 65 नंबर पॉइंट तो एक बार आप परगराफ 35 को बी को जरूर देखना तो स्टोफ पड़ते हैं स्टोक्स ओफ अनिक्वल लैंद मस्ट नोट बी जोइन इव देर लैंद वूड बी नोट क्लेर नी शो तो क्लेरली शो नहीं होगी इ इसके बहुत बना था ठीक है इसे तरह हमारा यहां इसके आ है एटीट्यूट के इंदर ॆधर हम ओना जो से ड़ला यह अमारा गाल चाला होई है का से क्या हुआ Inc इसके अंदर के न्दर के रेट होगी इसके आंदर हमारा rahat हो रहा है हमारी ये वर च्रेटा प्लक करते हैं तो आपकोसमें घया होगा एक बाथ 35 पॉइंट और देख लेए तो आपको बिल्कुल creator हो जाएगा यह वाला पॉइंट और डिस बीट भी आपको बिल्कुल स्टोक के क्लोज में करनी है जैसे लिखाए अठी तो टी और डी को आपको बिल्कुल को इसको डिस जॉइनिंग करनी है जैसे नेक्स इग्जाम पलते हैं तो क्रेडिट हम ऐसे बन क्रेड़ी विस इसे को बनाता हूं तो यह हमारा कंफूजन क्रेट करेगा कि हाल हुआ भी है कि नहीं हुआ क्या बना हुआ इसको इसको करते हैं क्रेड़ अशे वर्ड बनेगा नेक्स है टी मुटानुट निक्टेटेटेड डिक्टेटेड नेक्स्ट है निक्तेटेड और स्टेटेड। तो अगर हम स्टेटेड को स्टेड कूं आपनाता हूं मैं तो टो एक कंफूजन क्रेट करेगा और विनने भी वुरी मतलब कंफूजन क्रिएट होगी तो स्थेथे यंट को स्थे ट्रेंट को हम इसको डिसज्ट जोइनिंग में नहीं आया होगा तो आ गया होगा वैसे तो नहीं भी आया गो तो 35 नंबर पॉइंट अच्छे से देख लेना आपको फिल्कुर अच्छे समझ में आ जाएगा उसकी जैसी यह लेटेड है नेक्स के अंदर हमारा स्पेशल यूज ओफ डिस जोइनिंग तो यह से इसके अंदर हमारा है प्रॉप्ट लेस तो प्रॉप्ट लेस में प्रॉप्ट लेस प्रॉप्ट नेस को हम नेस को डिस जोइन करेंगे और हम बनाते हैं से प्रॉप्ट नेस ऐसे बनाते हैं तो यह हमा करेंगे इसके बाद है मारा इंड़ेट नैस इंड़ेट नेस नेक्स्ट है आउटफिट अगर मैं ऐसे बनाता हूं तो यह हमारा फ्लोव में बनेगा करेगा फिट में हाल बनेगा इसलिए तो आउट फिट को हम फिट को हार डिस्ट को रिप्रेजेंट करेंगे डिस्जुनिंग का उन्य वह भी आपको उच्छे से ध्यान रखना है तो इसके बाद हम देख लेते हैं शोट फॉर्म इस पॉइंट से लेटे करके और हाल करके एंड को रिप्रेजेंट करेंगे नेक्स्ट हैं अंडर को रिप्रेजेंट करेंगे लैन के ओपर एंजी को डार करके और हाल करके अंडर को रिप्रेजेंट किया आएगा नेक्स्ट हमारा यार्ड यार्ड को रिप्रेजेंट करेंगे बफ दा लाइन आर क को हाल्फ करके एंड थिकंड करके यार्ड को रिप्रेसंग कि जाएंगा एंड वर्ड को रिपिजिक जाएगा इसी तरह भो भी ओन दा लाइन नचस अनदर हमारा इमडियर्ट रिप्रेजिद्ट कि जाएगा हैं कौन्सोनेन्ट फिर M को हाल करके अड़ करके हुआ है क्उब करेंब थाए है स्कूल पारी बजन किया जाएगा ऍ्चे उन्य बज एक नोलेज को रिपरेज़न के दाएगा एंड फिर जै कॉंसुनेंट को ऑन दे लाइन नेक्स टैकनोलिज को रिपरेजन के दाएगा के लिए तो यह स्वोट फॉर्म से तो इन सभी शोट फॉर्म स्की बिल्कुल आपको उच्छे से प्रैक्टिस करनी है तो इसके बादा आ हंँ मारा फ्रीजिंड सैच फ्रेजिंग है मारे तो फ्रेजिंग में ठiãoरा यth इस और उन को लिपशन करेगा एंड क्यंसुनेंट फिर चैंसुनेंट को हाफ करके पिर एस spent elegane जाएगा इन विच इज is नाकम आई हमारा आइम नौट उप्रेद्ट किया थाएगा ओळा थो ऑई एम्डोंक सॉरी हाल्फ करके इसके अंदर आ बर ऊक्त तनी लुकु भड़ेगा यूविल को रचे और ली बिजन कि आएगा यू विल नो लॉफ नॉट्ट्री बडर्ग से यह री वड़ा यू त। है दिस वी रिपर्जेंट इसומॉननं फिर वड फिर वोड बी इस उरिपर्जेंट कियाए जो ह। नियुंस्ट नुर वे को हाल पकरके सिरिप्रेंट कियाई आगा आई वूड तो इंस अहते हम हैं सब्सक्राइब लुब लुदेस इस इतनी हैばい आपके एकसरसाइस है वर्ट्स हैं तो सबी कि आपको बिल्कुल अच्छे से प्रैक्टिस करनी है तो आची क्लास नहीं पर मारी फिनिश होती है तो इसके बाद हम करेंगे डबलिंग प्रिंसिपल नेक्स्ट क्लास में